जबलपुर के धर्मसास निसनलो इंवस्टी में छात्र छात्राओं ने जम कर हंगामा किया। कि यहां पर गल्स छात्राओं के कपड़ों को लेकर प्रसासन अनावस्यक टिपड़ियां करता है। जिसके चलते छात्राओं अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं करती है। छात्रों ने बताया कि हम लोग अपना विरोस सांधिपूर्ण धंग से कर रहे थे। इसके बाद भी प्रबंधन ने पुलिस को बुलाया और छात्रों के साथ अभधर बैवहार किया गया। हंगामा कर रहे छात्रों का आरोप है कि परिक्षा के ठीक एक दिन पहले अटेंडेंस कम होने पर 75-100 रुपय की मांग करना बिना कारण बताय छात्रों को छात्रावास से बाहर कर देने जैसे कई घटनाएं हो चुकी हैं। साथ ही कहा गया कि जो भी छात्र समय सीमा पर फीस नहीं भरेगा उसे 500 रुपय प्रत दिन का दंड भी देना होगा। नाराज छात्राओं ने अपनी सिकायत में बताया कि निस्नल लौ इन्वेस्टी 2018 में मध्यपदेश सरकार के दोरा इस्थापित की गई थी पर चार साल बीत गए हैं और विवस्था के नाम पर यहां कुछ भी नहीं हैं। छात्रों ने बताया कि मूल भुस्तु विधाय ना होने के चलते यहां पर सेकडो छात्र परिसानी से जूज रहे हैं। नेशनल लॉन वेस्टी में हंगामा हो रहा था या सूजना मिलते ही सिविल लाइन थाना पुलिस का अमलाप मौके पर पहुचा और नाराथ छात्र छात्राओं को आस्वासन दिया कि उनकी मागों को गंभीरता से लेते हुए उच्छ अधिकारियों तक पहुचाया हमारी डिमांड्स बहुत सिंपल है हम चाहते हैं कि जब तक हमारी डिमांड्स पूरी नहीं होगी जब तक पच्छे प्रोटेस्ट पे बैटे रहे हैं